Hello guys, welcome to Satyam computer educations. Guys, आज का जो वीडियो है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। कंप्यूटर के बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो आपके हंड्रेड प्लस क्वेश्चंस है computer gk के, आज हम इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है आपका, बिल्कुल ध्यान से वीडियोज़ को देखना है। इन फ्यूचर जो भी एग्जाम्स आएंगे उनमें ये क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो वीडियो को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो हमारा यहाँ पर जो फर्स्ट जो क्वेश्चंस है वो देख लेते हैं। हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चंस है वो है आपका कि what does CPU stand for. आपको बताया गया है कि जो सीपीयू है, सीपीयू का फुल फॉर्म यहाँ पर क्या है। तो यहाँ पर आपको बताई है central processing unit. That means central का मतलब मध्य, प्रोसेसिंग प्रक्रिया, यूनिट मतलब इकाई, वह इकाई जो मध्य में रहकर प्रक्रिया करे। यहाँ पर यही इसका फुल फॉर्म बनता है। तो यहाँ से डेफिनेशंस आपका कंप्लीट नहीं हुआ। वह इकाई जो मध्य में रह के प्रक्रिया, किसके मध्य में रहकर प्रक्रिया करे, यहाँ पर डेफिनेशंस कंप्लीट नहीं हो रहा है आपका। तो आपको बताएंगे कंप्लीट कि आपका जो इनपुट और आउटपुट डिवाइसेज है ना, जो आपके इनपुट डिवाइस हैं कंप्यूटर में और आपके आउटपुट जो डिवाइस हैं उनके मध्य में रहकर ये प्रक्रिया करते हैं। ओके, तो प्रक्रिया करते कैसे हैं, क्योंकि कंप्यूटर है वो आपका बाइनरी नंबर यानी बाइनरी डिजिट्स को आपका अंडरस्टैंडिंग करता है, और ह्यूमन्स बीइंग्स है वो डेसिमल नंबर को आपके जो कंप्यूटर है वो बाइनरी डिजिट यानी ज़ीरो और वन को आपको अंडरस्टैंडिंग करते हैं, लेकिन ह्यूमन्स बीइंग्स हैं वो आपका ज़ीरो टू नाइन और ए टू आपका एफ को अंडरस्टैंडिंग करते हैं। तो कंप्यूटर हमारी लैंग्वेज को नहीं समझता है, कंप्यूटर केवल जीरो और वन लैंग्वेज को यानी बाइनरी डिजिट्स को ही समझेगा। तो इसी संतुलन को, जो इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस के जो बीच में जो संतुलन होता है, यूजर और मशीन्स के बीच में जो संतुलन होता है, उसको बनाए रखता है सीपीयू, इसलिए इसको सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के नाम से जानते हैं। अब अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the main page of a website called, कि वेबसाइट का जो मेन पेज है वो आपका क्या कहलाता है। तो वेबसाइट का जो मेन पेज है वो आपका होम पेज कहलाएगा। अब ये क्वेश्चन है, काफ़ी बार आपसे क्वेश्चन से वेबसाइट का भी पूछ लेते हैं कि जो वेबसाइट है, what is website, website आपका क्या होता है। तो collections of web page is called to website, यानी बहुत सारे वेब पेज का कलेक्शंस है वो आपका एक वेबसाइट कहलाता है। तो इंटरनेट का फर्स्ट पेज यानी वेबसाइट का फर्स्ट पेज है आपका, वो वेब पेज कहलाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, what does RAM stand for. जो रैम है उसका फुल फॉर्म क्या है। ठीक है, यहाँ पे फुल फॉर्म भी पूछा है, रैम का फुल फॉर्म क्या है, स्टैंड या फिर रैम से आप क्या समझते हो। ठीक है, किसी प्रकार से कई प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम आपको बताते हैं RAM for random access memory, that mean it is called to temporary memory. इसको हम टेम्परेरी यानी आपको रिफ्रेश मेमोरी के नाम से भी जानते हैं। और जो ये जो दोनों होते हैं आपके, यानी रैम और नीचे पूछा गया what does ROM stand for, RAM and ROM, ये जो दोनों जो एग्जाम्पल हैं ये आपके प्राइमरी मेमोरी के आपके एग्जाम्पल्स हैं। प्राइमरी मेमोरी के यहाँ पर रैम एंड रोम दोनों प्राइमरी मेमोरी के एग्जाम्पल्स हैं आपके। तो RAM for random access memory होता है and ROM for read only memory होता है, एक ऐसी मेमोरी जिसको केवल पढ़ा जाए। एंड रैंडम एक्सेस मेमोरी आपका एक ऐसी मेमोरी जो आपका टेम्परेरी मेमोरी है, रिफ्रेशेबल मेमोरी है। अगर आपने रैम के ऊपर कोई भी डेटा डाल दिया तो जब भी अगर बाई चांस आपका कंप्यूटर शट डाउन हो जाता है तो रैम से डेटा आपका लॉस्ट हो जाएगा। लेकिन रोम में जो डेटा अगर आपने डाल रखा है रोम के अंदर तो वो डेटा परमानेंटली स्टोर होता है। ROM is called to read read only memory, this is called to permanent memory. Manufacturing time पे ही डेटा रोम के अंदर इंसर्ट करवा दिया जाता है। उसके बाद अगर आपको रोम के अंदर जो डेटा है वो चेंज करना है तो आपको नई जो रोम है वो आपका यहाँ पे खरीदना पड़ेगा। आप रोम में जो लिखे गए डेटा को है वो अल्टर नहीं कर सकते हो। एक बार जो डेटा लिखा गया सो लिखा गया, बाद में आप उसको चेंज नहीं कर सकते हो। लेकिन रैम को, रैम के ऊपर डेटा है वो कंप्यूटर अगर आपका ऑफ हो जाता है तो लॉस्ट हो जाएगा। तो RAM stand for random access memory और ROM store for stand for read only memory. ये इसका आपका क्वेश्चंस रहेगा। ये क्वेश्चंस कई बार interview वगैरह में भी पूछा गया है कि रैम एंड रोम डिफरेंसेस बताइए आप, इनका क्या डिफरेंसेस होता है। लेकिन कंपटीशन एग्जाम में ये बार बार ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो बिल्कुल ध्यान से आपको इन क्वेश्चंस का जवाब देना है। अगला जो क्वेश्चन है वो देख लेते हैं, what is the full form of H T T P. Guys आपने देखा होगा कोई भी वेबसाइट आप सर्च करते हो तो स्टार्टिंग में वहाँ पर एच टी टी पी लिखा हुआ आता है, ठीक है। तो <clears throat> आपने नीचे देखो क्वेश्चंस यहाँ पे दिया हुआ है, नीचे क्वेश्चंस में आपको दिया हुआ है what does U R L stand for, यानी यूनिफॉर्म, आपके यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो यू आर एल यहाँ पर जो हुआ ये आपका क्या है, वेब ब्राउज़र का आपका जो लिंक होता है वो यू आर एल होता है, जिसको हम यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर कहते हैं। ओके, तो इस U R U R L में जब भी आप आपने देखे होंगे यहाँ पर एच टी टी पी लगा हुआ होता है, तो ये हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है इसका फुल फॉर्म। ध्यान से दोनों का जो फुल फॉर्म है वो पूछा जा सकता है, आपका यू एच टी टी पी का भी फुल फॉर्म पूछा जा सकता है और यू आर एल का भी फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है। दोनों के जो ऑप्शन है वो आपके मिलते जुलते ऑप्शंस मिलेंगे। ध्यान देना जब भी कंपटीशन एग्जाम हो आपका तो वहाँ पर आपको ऑप्शंस अवेलेबल होंगे और चारों के चारों जो ऑप्शंस हैं वो एक दूसरे से बिल्कुल सेम आपको दिखाई देंगे। उनमें से फ़र्क करना आपके लिए बड़ा टफ हो जाता है कई बार अगर आपने तैयारी अच्छी नहीं कर रखी है। तो जैसे यहाँ पर दिया हुआ है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर है, तो यहाँ पे यूनिफॉर्म्ड लोकेस रिसोर्स लोकेटेड मिल जाएगा या फिर यूनिफॉर्म्ड रिसोर्सेज लोकेटर मिल जाएगा। तो इस दो चारों ऑप्शंस हैं आपके वो सेम आपको दिखाई दे सकते हैं। तो इसलिए बिल्कुल ध्यान से आपको इनकी जो फुल फॉर्म है वो पढ़नी होती है ताकि आपसे कोई गलती ना हो। तो बिल्कुल ध्यान से एक बार फिर मैं आपसे कह रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ये फुल फॉर्म है, ऐसे ये फुल फॉर्म है वो हमेशा ही जो ऑप्शन आपके चार होते हैं वो बिल्कुल ही सेम आपको दिखाई देंगे। तो बिल्कुल ध्यान से उनका जवाब आपको दे के आना है।
अब अगले क्वेश्चन पे देखते हैं, what is an operating systems. Guys यहाँ पर आपको उनके नाम से ही पता चल रहा है, ऑपरेटिंग सिस्टम्स एक ऐसा सिस्टम्स जो किसी चीज़ को ऑपरेट करता हो, यानी software that manage computer hardware and software, यानी एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो कंप्यूटर के हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों को मैनेज करता है, ठीक है। जैसे किसी भी चीज़ को एक्टिवेशंस रखने के लिए, किसी भी चीज़ को एक्टिव रखने के लिए, उस डिवाइस को एक्टिवेट रखने के लिए, उस डिवाइस में जो आपके सॉफ्टवेयर हैं, हार्डवेयर हैं, उन सभी चीज़ों को एक्टिवेट रखने के लिए जिस सिस्टम्स का यूज होता है उसी को हम क्या कहते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम्स के नाम से जानते हैं। ओके, तो अगला जो क्वेश्चन है वो देख लेते हैं, what does W W stand for. यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू स्टैंड फॉर पूछा गया, बेसिक सा क्वेश्चन है, आप सबको पता होगा, ठीक है, वर्ल्ड वाइड वेब। ओके, एक ब्राउजर, ये आपका वर्ल्ड वाइड वेब है जो आपका जो इंटरनेट है ब्राउजिंग के लिए जो है, जो आपको यहाँ पर आपको सुविधा देता है इंटरनेट वगैरह एक्सेस वगैरह करने के लिए। तो अगला देखो यहाँ पे वेब, वेब ब्राउज़र, यही अभी हमने जिक्र किया था वेब ब्राउज़र का। तो वेब ब्राउज़र क्या होता है, software to access the internet, एक प्रकार का सॉफ्टवेयर होता है जो इंटरनेट एक्सेस करने के लिए आपको यहाँ पर एक्सेस करने की सुविधा प्रदान करता है, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है वो देख लेते हैं कि what is the brain of computer. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा गया है और बेसिक सा क्वेश्चन है, एक छोटा बच्चा भी इस क्वेश्चन का जवाब दे सकता है अगर उसने कंप्यूटर थोड़ा बहुत क्लासेस वगैरह में किया है तो। What is the brain of computer, computer को ब्रेन की संज्ञा क्यों दी गई है ये समझिए आप। देखिए जिस प्रकार से ह्यूमन्स बॉडीज़ का जो ब्रेन है ह्यूमन बॉडी को एक्टिवेट रखता है, हम हम एक ही साथ बोल सकते हैं, लिख सकते हैं, इधर उधर देख सकते हैं, हमारी बॉडीज़ की हज़ारों एक्टिविटीज़, हज़ारों नहीं तो कम से कम 10-15 एक्टिविटीज़ हम एक साथ बॉडीज़ की कर सकते हैं। और बॉडीज़ के ऐसे नहीं है कि मान लीजिए एक हम कहीं लिख रहे हैं तो मान लीजिए हमारा हाथ काम करना बंद हो जाएगा, कहीं हम देख रहे हैं तो हमारा जो हम लिख रहे हैं वो बंद हो जाएगा, सुनना बंद हो जाएगा, नहीं। जिस प्रकार से ब्रेन का हमारे बॉडी के हर एक पार्ट्स के ऊपर पूरा एक्टिवेट यानी पूरा जो कंट्रोल होता है, उसी प्रकार से कंप्यूटर सिस्टम्स का जो प्रोसेसर होता है उसका कंप्यूटर से अटैच जितने भी डिवाइसेज होते हैं, चाहे वो आपके इनपुट डिवाइस हो या फिर आपका चाहे आउटपुट डिवाइस हो, उनके ऊपर सबके ऊपर प्रॉपर रूप से आपका कंट्रोल होता है आपका सीपीयू का, प्रोसेसर का, इसीलिए इसको ब्रेन की संज्ञा दी गई है। तो अगला जो क्वेश्चन है वो देख लेते हैं, what is a computer virus, कि कंप्यूटर वायरस क्या होते हैं। अब भी बहुत बच्चे हैं जो कंप्यूटर का कोर्सेज कर चुके हैं या कर रहे हैं या कंप्यूटर ऑपरेटर हैं, उनसे आप पूछिए कि व्हाट इज़ वायरस, वायरस क्या होता है, तो वो शायद उनका जवाब नहीं दे पाएंगे। लेकिन आपको बता देते हैं, अगर कंपटीशन एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हो तो वहाँ पर आपको एक सिलेक्टेड जो क्वेश्चंस होते हैं, चार ऑप्शंस होते हैं, उसमें से वो जेन्युइन ऑप्शंस का आपको सिलेक्शंस करके आता है, तो उसमें आपको बिल्कुल ध्यान से इस चीज़ को पढ़ना पड़ेगा। तो ये एक मलेशियस सॉफ्टवेयर होता है दैट हार्म्स द कंप्यूटर, जो कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाता है, ठीक है। एक अनवांछित ऐसी पार्ट्स, अनवांछित ऐसी फाइलें होती हैं जो आपके कंप्यूटर सिस्टम में स्टेबल नहीं होती हैं, उनको यानी नुकसान पहुंचाने का काम करते हैं, वो आपके कंप्यूटर वायरस कहलाते हैं, ठीक है।
अगला जो क्वेश्चन है, what is the main functions of a printer. ये एक बेसिक सा क्वेश्चन है, आपने ऑफिशियल लाइन में अगर वर्क किया है, आप डेली रूटीन्स की लाइफ में देखते हो भी कि प्रिंटर का हमारा लाइफ में क्या वर्क होता है। तो कम जो प्रिंटर का है ऑफिशियली वर्क लगा लीजिए, हमारे जो डेली रूटीन के वर्क लगा लीजिए, जो भी आपकी कॉपीज़ है हार्ड कॉपीज़ को आपको प्रोवाइड करना होता है। लेकिन कई बार ऑफिस में आपने देखे होंगे कुछ एक जो शब्द हैं वो सुनने को मिलते हैं, हार्ड कॉपी सॉफ्ट कॉपी। तो जो सॉफ्ट कॉपी होती है वो केवल अवेलेबल्स होती है उन कंप्यूटर स्क्रीन्स, जिसको आप केवल computer screen mobile phone screens पे ही आप उसको देख सकते हो। लेकिन हार्ड कॉपी को आप विदाउट कंप्यूटर ओपन किए एनीवेयर एनी टाइम किसी भी समय उसको आप पेज को ओपन करके देख सकते हो। तो वो जो प्रिंटर का वर्क होता है वो हार्ड कॉपी प्रोवाइड करने का होता है। What is a software? Software क्या होता है? तो प्रोग्राम एंड ऑपरेटिंग इन्फॉर्म, जो ऑपरेटिंग करता है इन्फॉर्मेशन को यूज्ड बाय ए कंप्यूटर, यानी एक सेट ऑफ प्रोग्राम्स, प्रोग्रामों का एक ऐसा समूह जो केवल कंप्यूटर पे रन होता है, उसी को हम क्या कहते हैं, सॉफ्टवेयर कहते हैं। यहाँ पर जो कंप्यूटर के आपके सॉफ्टवेयर का अगर आपका जिक्र करें तो कंप्यूटर में दो प्रकार के सॉफ्टवेयर अवेलेबल होते हैं, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है और एक आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। इनके बारे में कभी फिर डीपली कोई भी वीडियो होगी उसमें हम आपको इनके बारे में बताएंगे कि ऑपरेटिंग सिस्टम्स क्या होते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होते हैं और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, what does PDF stand for. इस क्वेश्चन को बिल्कुल ध्यान से देखना है, इसकी फुल फॉर्म आपको ध्यान से देखना है। मैंने पहले ही पिछले आप ही जो क्वेश्चन थे उसमें भी मैंने बताया है, इनकी जो फुल फॉर्म होती है जैसे पीडीएफ है, एचटीटीपी है या फिर यूआरएल है, इनकी जो फुल फॉर्म के जो चारों ऑप्शंस होते हैं वो बिल्कुल मेल जोल खाते हुए मिलेंगे। अगर आपने एक थोड़ा सा भी अगर इसको नहीं पढ़ा, थोड़ी सी फुल फॉर्म कंप्लीट नहीं पढ़ी, स्पेलिंग नहीं पढ़ी, तो आप इसका गलत जवाब दे के आने वाले हो। तो बिल्कुल ध्यान से आपको इसको पढ़ना है। यहाँ पर क्या हो रहा है, what does PDF stand for, PDF की फुल फॉर्म यहाँ पे पीडीएफ से आप क्या समझते हो पूछा गया है। तो पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट, ये एक प्रकार का पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट होता है जो हम पीडीएफ के लिए यूज करते हैं। तो इसका सही आंसर पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट रहेगा। What is a byte, byte क्या है? A unit of digital information. तो एक प्रकार का ये आपका कंप्यूटर मेमोरी का एक पार्ट्स होता है, जो आपका बाइट है, बिट, बिट है, बाइट है, के बी हैं, एम बी हैं, ये आपका हो जाएगा। तो ये एक डिजिटल इंफॉर्मेशन स्टोर करने का एक यूनिट्स होता है byte. What is the full form of a U S B? ये आप डेली रूटीन यूज़ करते हो, आपके मोबाइल फ़ोन्स में भी यूएसबी लगता है, आपका जो कंप्यूटर सिस्टम होते हैं उसमें भी सभी पोर्ट वो यूएसबी के पोर्ट ही होते हैं, चाहे कीबोर्ड लगाना हो या फिर आपको माउस वगैरह अटैच करना हो, कोई भी डिवाइसेज अटैच करते हैं तो हमारा यूएसबी पोर्ट से ही अवेलेबल्स होते हैं। तो what is the full form of USB? Universal and service bus, ये स्टैंड फॉर आपका यूएसबी का फुल फॉर्म है, तो बिल्कुल ध्यान से आपको करना है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does G U I stand for, कि आपका जी यू आई से आप क्या समझते हो। तो यहाँ पर कंप्यूटर सिस्टम्स के अंदर दो प्रकार के यूज़र इंटरफेस होते हैं, एक होता है आपका सी यू आई और एक होता है आपका जी यू आई। तो यहाँ पर C U I stand for character user interface, जो सी यू आपका जो सी यू आई है वो क्या है, कैरेक्टर यूज़र इंटरफेस होता है।
आपका सी यू आई, जिसके अंदर आप केवल कैरेक्टर टाइप वैल्यू ही आप डाल सकते हो। और जो जी यू आई होता है वो ग्राफिक यूज़र इंटरफेस होता है, जिसमें कैरेक्टर के साथ साथ एज वेल एज इमेज वगैरह इमेज वगैरह प्रोसेसिंग आप इजीली करवा सकते हो। तो यहाँ पर जो विंडो आती है कंप्यूटर सिस्टम की, this stand for G U I, यानी वो जी यू आई इंटरफेस के अंतर्गत आती हैं, जहाँ पे आप कैरेक्टर वैल्यू के साथ साथ इमेज वगैरह प्रोसेसिंग भी करवा सकते हो। What is an I P address? I P address आपका क्या होता है? इस नाम को आपने I P एड्रेस के बारे में ज़रूर सुना होगा। एक यूनिक एड्रेस होता है फॉर ए डिवाइस का, किसी भी डिवाइस का एक यूनिक एड्रेस, हर एक डिवाइस का एक अलग से अपना एक यूनिक एड्रेस होता है और उस यूनिक एड्रेस को ही हम क्या कहते हैं, आईपी एड्रेस कहते हैं। ऑन नेटवर्क, नेटवर्किंग के लेवल पे, ऐसे नहीं है कि किसी भी नेटवर्क, ऑन नेटवर्क में एक अलग, हर एक डिवाइस का एक अलग आपका एड्रेस होता है, एक यूनिक एड्रेस जिसको आप आईपी एड्रेस के नाम से जानते हैं। तो गाइस आज की जो वीडियो है वो ये यहीं पे आप हम स्थगित करते हैं। ये जो क्वेश्चंस हैं वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को अगर आपको समझ में ना आया हो तो वीडियो को एक बार फिर से देख लेना है, पर वीडियो को आपको स्किप नहीं करना है। सभी क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और अगर ऐसे ही नॉलेज और ऐसे ही अगर आपको कंप्यूटर जीके की जो स्पेशल्स अगर तैयारी करनी है तो आप हमारे जो चैनल है उसको ज्वाइन कीजिए, हमारे चैनल से जुड़िए। उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी आपको प्रेस कर देना है ताकि जो वीडियो का नोटिफिकेशन है वो टाइम टू टाइम आपको मिलता रहे। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ।